वेल्केम टु माई चनल इसके सम्में दोस्तों मैं दगातार ऐसे वीडियो बना रहा हूँ जो वेबसाइट को लेके या ओनलाइन अर्णिंग को लेके और मैंने दो तीन वीडियो इससे पहले मैंने डाला हूँ अपने चनल पे कि आप किस तरह एक वेबसाइट बना सकते हैं तो फ्रेंड्स आप चाहते हैं कि एक वेबसाइट हम बनाएं और प्रोफेस्टनल वेबसाइट मनाएं तो इसके लिए जो बेसिक कंपोनेंड्स जो है जो Sig do maizersł कर रहा है तो चली इस वीडियो कि में श्टार करतेता प्रोफेशनल आपको एजब वेबसाइट बनाना है तो उसके लिए आपको कुछ चार-पाँच ऐसे कॉंपोनेंट्स जो हैं वो चीज के बारे में जानना और इस्टेज के बारे में फुली आपको पतला इंट्रडूश होना उससे बहुत ही ज़रूरी है और वो मैंको होता ह सबसे पहले खाये है ऊसान नेंट्स होता है फूस्टिं अचीफ ऑनेंजाबल इससे बात आई चार और यह होता है., कैसा कन फिसे कोमता है, कानल और और जो वहां बता रहा हूं हुं पर जेतने सारे वेबसाइट ने जरुन जैसे google.com, youtube.com, facebook.com तो जितने भी सारे website होते हैं, उसके दो parts होते हैं, मतलब उसके नाम जो होता है, उसमें दो parts में होता है, dot से पहले जो होता है, उसे बोलते है domain name, और dot के बाद जो होता है, उसे बोलते है domain, वो ही होता है domain, जब तक हम domain नहीं लेते हैं, तब तक कि जब professional website थो नहीं बन पाएगा तो डॉमें लेंगे हम डॉमेंड कहां से कर देंगे GoDaddy से या फिर Google पर जाके कर देंगे और ealmost day one-year के लिए domain हम लेंगे और domain को लेने के लिए कुछ है हमें प्रे करना पड़ता है जिसे almost आपको one year के डिये आपके simple domain लेते हैं जिसे .com जो हुआ तो इसके price तो ज्यादा होती है इस तरह आप .teal है .org है .net है इस सब के price जो होती है अलग-अलग होती है तो almost आपको 100 में आपको एक साल के लिए आप domain ले सकती है और इसके according to अलग-अलग मतलब नाम पर अलग-अलग price होता है तो आपको domain के बारे में थोड़ा बहुत मालम हो गया होगा कि domain है क्या actually आप जो जब भी website बना रहे हैं तो यह दो चीज जो होता है काफी important है नि बहुत ही important होता है domain हुआ और hosting हुआ domain के बारे में आप समझ गया है actually जो आप नाम जो लेते हैं टाइटल होता है टाइटल के बाद में domain होता है जैसे affiliate.com affiliate.in dot dot के बाद जो आ रहा है उसे बोलते है domain अब आई आप बात करते हैं hosting को लेगा अपने pc में या फिर computer में हमने save कर दिया जब कोई visitors या फिर audience जो होता है उस keyword को जब search करता है तो मेरा website खुलता है और website खुलने के बाद जो मेरा file जो open होगा वो कितना fast open हो रहा है मतलब audience जब हमारे website पे आएगे तो hosting का ये काम होता है कि उससे मतलब जो page है उसे open करने वहां से SERVER को provide करता है ठीक है actually सरबर होता है कि हम किसी company से लेते हैं उसी को बोलता है hosting बोलते है service को provide करना service को provide करना that is called server और server क्या होता है उसी voice होती सरवर के लिए हो unrestying हमको लेना पड़ता है जो hosting है जो hosting आप लियर है कितने टाइप्स का होता है मैं इसके बारे मां तो एक्स्प्रेंग कर दो रहा हूं तौर स्क्राइड अब्रणा जो एक डब्बा है जिसकी इसपेश जो है 16GB है और वो पूरा 16GB का वर्टुट्वल फोर्टूल जो एक इंस्ट्रूमेंट्स है जो मसीन है वह एक पर्षन को द जो एक मसीन जो है या इंस्टूमेंट उसे बोलते हैं बारासा बनाके उसे बार पांट वाइस हम ने कर दिया और दो जीवी का मैंने उसका इस बनाकिए और उसे बहुत सारे लोगों को हमने प्रोवाइड कर दिया तो उसे बोलेंगे विपियस पोस्टिंग और उस दो GB को फिड से डिवाइट किया जाए और उसमें बहुत सारे लोगों को इंक्लूड कर लिया जाए उसे बहुत हैं जो होस्टिंग जो लोग इसको यूज करता है इसकी कोश्ट ज्यादा वोती है और इसकी बेनिफिट्स जो हता है यह होता है कि अब बहुत सारे एक बार में लोग जो है वो एक ही सकेंड में आ सकते हैं और इस तरह के जतनी में सारे वेपसाइट जिस पर बहुत ज़्यादा क्लिक आते हैं और इससे भी ज्यादा आते हैं तो उसे डेडिकेटड होस्टिंग लेना चाहिए जिसे आप यह आप इसे बिगिनर्स हैं तो यह सेड होस्टिंग बहुत ही अच्छा है चीफ भी है और एक्सपरियेंस के लिए सीखने के लिए आता है एस्टेमल जावा कोड़िंग और टेंपलेट्स को लेकर देकर टेंपलेट्स जो होता है वह एक्चुली आपके वेबसाइट का फ्रण्ट वीव होता है जैसे आप कोई वेबसाइट को जो जाते हैं उसे बोलते हैं टेंपलेट्स बोलते हैं कि आपका वेबसाइट पैसा दिखता है किस तरह का दिख रहा है उसे पोलते हैं टेंप्रेट होते हैं और HTML जो कोडिंग होती है जो जावा होती है उसमें क्या होता है कि आप अपने website को जो क्स्टमाइज करतें हैं वह जो डिजाइन करते हैं आप अपने website क्यों कैसा दिखता है मेरे विबसाइट को से वोते हैं टेंपलेट्स बहुते हैं वेसिक आपको हमें चार कॉंपोनेट्स पता है वेबसाइट के जो कि इस चीज को जानना बहुत ही जरूरी होता है फश्ट में डोमेन पोस्टिंग अब इस वीडियो मस इतना है अभी तक आपने इसलम को सस्क्राइब ने किया तो चैनल को सस्क्राइब कीजिए लाइक कीजिए शेर कीजिए आप चाहता है कि इस तरह के वीडियो आपको कंटिन्यू मिले तो कमेंट के मादें तो मुझे बदाए ये मिलते एक नेक्स्ट कि अर वीडियो एक वीडियो आपको का वीडियों कि शरा ऑ्ट लाइक कीजिए अवीडि़ आपको भीयों मिले तक ये वीडियों कि बदानी।